Jawa application के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स हुई हैं, आज उनको हम कवर करेंगे। इसके साथ साथ जो नई अपडेट्स आई हैं क्या वो हमारे लिए वैलिड हैं, उन पे अमल करना चाहिए नहीं करना चाहिए, वो सारा आज आपको ड्रॉबैक बताया जाएगा। इसके साथ साथ अगर आप जो है वो jawa eye के शिकार हुए हैं तो डेफिनेट क्यों हुए इस पर भी आप ज़रा जो है वो बहस करेंगे। और ये इस तरह की एप्लीकेशंस जो हैं वो पाकिस्तान में ही क्यों आती हैं, इस पर भी बात होगी। So let's get started. सबसे पहले बात करते हैं jawa eye की अपडेट्स के हवाले से, जो कि है $30 को लेकर। आपने क्या करना है जी, थ-, 72 आवर्स में $30 इन्वेस्ट करना है और उसके साथ साथ अपने bank account को लिंक करना है। अगर आप ये 72 आवर्स में नहीं करते तो आपका बैलेंस चाहे $100 है, $200 है या मोर देन, अ, $200 है या इससे भी ज़्यादा लोगों ने इन्वेस्टमेंट की हुई है, तो वो बैलेंस zero हो जाएगा। तो अब देख सकते हैं कि आपने इस पे इन्वेस्ट करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते, इस पे भी बाद में बात करें। और दूसरी अपडेट के हवाले से बात करें तो उन्होंने कहा जी FIA ने हम पे आ-, एक्शन लिया है और उसके बाद जो हमारी टिकट्स जो हैं वो डाउन हो गई हैं, जिसकी वजह से हमें लॉस हुआ है। और इस मद में जो है हम $30 इन्वेस्ट करवा रहे हैं और वो जो उनका प्रायर बैलेंस होगा, जो पहले वाला बैलेंस है, वो भी उन्हें रिटर्न कर दिया जाएगा $27 के साथ। तो ये थी दूसरी अपडेट। और तीसरी अपडेट के हवाले से ये बात हो रही है कि उन्होंने कहा कि जी अब हम लीगलाइज तरीके से जो है वो वर्क करेंगे। It means that कि पहले पाकिस्तान में जो काम कर रहे थे वो इनलीगल तरीके से कर रहे थे, अब वो लीगलाइज हो रहे हैं। तो it means that कि वो, वो सारा scam कर रहे थे लोगों के साथ। अब बात करें कि ये एप्लीकेशन से लोगों ने कमाया भी, अब क्यों कमाया है, the question is that कि जब एक नई चीज़ ऐप लॉन्च होती है तो उन्हें प्रमोशंस चाहिए, उन्हें लोगों का ट्रस्ट चाहिए। तो जब एक एप्लीकेशन इस तरह की लोगों के साथ scam करने के लिए आती है तो वो लोगों को रिटर्न देती है, वो रेवेन्यू जनरेट करके देखती है ताकि लोगों का इंटरेस्ट डेवलप हो, उन्हें लगे कि अर्निंग हो रही है। जब अर्निंग हो रही होती है तो वही अर्निंग वो दूसरों को दिखाते हैं कि ये देखो भाई मैंने इतनी ट्रांजैक्शन ली है, मेरे इतने डॉलर्स हो गए हैं। तो वो दूसरों को भी गैल्वनाइज करते हैं, दूसरों को भी इस बात पे उकसाते हैं कि भाई आप भी करें। तो पाकिस्तानी कौम जो वो तो सो कर कंबल में रज़ाई में पड़े हुए वो जो है वो डॉलर्स कमाना चाहते हैं। तो इस तरह जो है वो ट्रैप हो जाते हैं और वो भी इन्वेस्ट करना शुरू कर देते हैं। जिस तरह उनको लगता है कि भाई काफ़ी सारी इन्वेस्टमेंट हो गई है तो फिर वो जो है withdrawal देना बंद कर देते हैं, क्योंकि अब उन्हें लगता है कि this is the best time to get rid of this bloody situation. क्या कि वो चाहते हैं कि भाई अब बहुत सारा पैसा इकट्ठा हो गया, अब ज़रा कल्टी मार लें। तो कल्टी मारने की सिचुएशन में क्या होता है कि हम लोग जो इन्वेस्टमेंट कर देते हैं बिना सोचे समझे, उस एप्लीकेशन के बारे में हम जानते नहीं कौन है उसका ओनर, कहाँ से है, कैसे है, क्या उनका बिजनेस मॉडल है, हम इसको ज़रा कंसर्न नहीं करते। बस हमारा काम होता है जी एक बंदे ने रेवेन्यू जनरेट किया है, इतने डॉलर इन्वेस्ट किए हैं और इतने डॉलर्स उसके मल्टीप्लाई हो गए हैं, तो बस भाई अंधाधुंध आपने भी इन्वेस्ट करना है।
तो क्या है, क्या भैया आपके पास ज़्यादा पैसा है? पाकिस्तान की इकॉनमी को देखें तो क्या सिचुएशन चल रही है, वेरी पैथेटिक सिचुएशन। तो कैन यू इमेजिन दैट कि उन्हें कितना प्रॉफिट हुआ है। तो जब उन्हें लग जाता है कि भाई अब हमने चूना सही तरीके से लगा लिया है, तब वो निकलना शुरू करते हैं। और बात करें इस अपडेट के हवाले से जो $30 की है, तो ये भी ज़रा सर फ्रॉड है। क्या चाहते हैं वो, बस अपनी ईदी बनाना चाह रहे हैं, चाह रहे हैं कि वो $30 भी लोग इन्वेस्ट करें, जितनी अमाउंट हो सके उतनी इकट्ठी करके यहाँ से फुर हो जाएं। तो पाकिस्तान में कौन पूछने वाला है? अगर पूछने वाले कोई चेक एंड बैलेंस होता तो आज वो हमारे साथ फ्रॉड ना करते। अगर वो लॉन्च हो रही है पाकिस्तान में तो वो एक अच्छे तरीके से, एक लीगल तरीके से लॉन्च होती है और सबको पता होता कि भाई ये लीगल है। तो मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि इस तरह से आप देखें कि बड़ी ऐसी कंपनीज़, बड़ी ऐसी वेबसाइट्स, एप्लीकेशन आई जो लोगों का पैसा लूट कर यहाँ से फुर हो गई। कोई उनका पूछने वाला नहीं, कोई उनको लेन देन वाला नहीं है। तो भाई the best time thing is that कि अपने आप को सेव करें, एक फ़िज़िकल तरीके से बिज़नेस करें जिसमें थोड़ी तगद हो, आपको भी लगे कि भाई मेहनत हो रही है, तो फिर अर्निंग करें। भाई अर्निंग करने की, ऑनलाइन अर्निंग करने के परसेप्शन को हमने गलत कर दिया। ये ऑनलाइन तरीका है जी, एक क्लिक करो जी, एक टिकट खरीदो, चलो जी आप ऑनलाइन कमा रहे हैं। What the hell is going over there? क्या है ये, ये क्या अर्निंग है? भाई अर्निंग करनी है तो यूट्यूब सीखें, कोई ऐसी स्किल सीखें जो आप फ्रीलांसिंग के थ्रू अपनी स्किल को जो है वो कैश कर सकें, ब्लॉगिंग करें। This is a way to earn. हम किन तरीक़ों से अपने ही पैसे को ज़ाया करके, और ये ज़ीरो इन्वेस्टमेंट है इनमें, ये जो मैंने तरीके बताए इनमें आपका एक रुपया नहीं जाने वाला, तो आप अर्निंग करेंगे। तो ये अथेंटिसिटी है, ये अथेंटिक वे से कमाएं, ये कोई प्रॉपर वे नहीं है। उनका कोई बिजनेस मॉडल ही नहीं था। उनका मॉडल था, मोटो था कि पाकिस्तानी अवाम को हमने चूना लगाना है, और पाकिस्तानी अवाम अच्छे से चूना लगवा लेती है। कैसे? यानी अगर यही क्वेश्चन करें कि ये पाकिस्तान में ऐसा क्यों होता है, भाई वो हमारे माइंड सेट को पढ़ चुके हैं, हमारी साइकोलॉजी को पढ़ चुके हैं कि ये जो पाकिस्तानी अवाम है ना, ये सो कर लेट कर जो है वो पैसे कमाने वाली है, पैसिव इनकम कमाना चाहती है, और वो भी कैसे कि सुबह उठें और एक क्लिक कर दें तो भाई डॉलर जनरेट होते रहें। भाई ऐसे कैसे होता है? बस वो हमारे माइंड सेट को पढ़कर हमें जो है वो ट्रैप कर रहे हैं, हमें उल्लू बना रहे हैं। और ये this is not a first time, पहले भी कई दफ़ा ऐसी वेबसाइट कंपनीज आई जो हमें उल्लू बनाकर चूना लगाकर फुर्र हो गई। तो भाई ये पाकिस्तानी अवाम को जागना होगा। इस तरह की एप्लीकेशन वेबसाइट जब भी आती है उनकी मुकम्मल रिसर्च करें, उनके रिव्यूज़ पढ़े जाकर। और आजकल तो ये भी होता है रिव्यूज़ भी जो है वो वो फेक होते हैं।
आप इस तरह की एप्लीकेशन रेफरल प्रोग्राम दी, उनको रेफ़र करवाएं, इतना करें, ये करें, वो करें, ये क्या है? अब वो एप्लीकेशन पे कोई ऐड भी नहीं चल रही थी, सिर्फ वो आपकी इन्वेस्टमेंट के थ्रू इन्वेस्टमेंट निकाल रही थी, अपना जो है वो बिज़नेस जनरेट कर रही थी। तो मैं ये चाहूँगा कि आप एक पैनी भी, डॉलर तो दूर की बात है, आप एक पैनी भी उसमें इन्वेस्ट ना करें। आप अब जो होना था हो गया, अब जिसके अब वो बिलियंस डॉलर जो है, मिलियंस डॉलर का जो है वो फ्रॉड करके भाग चुकी है, तो आप चाह रहे हैं कि थर्टी डॉलर्स और दें ताकि उनको और ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट हो। तो भाई स्टॉप करें इस तरह की एप्लीकेशन को, आप एहतजाज किया करें, स्टॉप किया करें। जब आप ही थोड़े अवेयर हो जाएंगे तो इस तरह की एप्लीकेशन आना बंद हो जाएंगी। तो it's time to get rid of this situation. भूल जाएं अब आपके जो भी सिचुएशन हुई है आपके साथ, अब मज़ीद अपने पैसे का ज़िया मत करें। DESI TECH NEWS channel को सब्सक्राइब कर लें और मेरी वेबसाइट desitechnews.com पे मैंने तीन से चार आर्टिकल इस पर लिखे हैं, तो आप उस पर भी विज़िट कर सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया है, तो you can visit it. अल्लाह हाफिज़।